Hello and welcome to the Polity Current Affairs session of Competition Communities on Competition Communities YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज की इस वीडियो सेशन में हम लास्ट वीक मतलब कि 8 से 14 जुलाई के बीच में करंट के पॉलिटी के सेक्शन में जो कुछ भी घटनाएं घटी उनको कवर करने वाले हैं, उसके डायनेमिक और स्टैटिक दोनों ही पार्ट्स को लेते हुए। देखिए, पिछले कुछ वक्त से कुछ और जो current affairs आपके रेगुलर स्टार्ट हुए थे वो हॉल्ट पर थे, ख़ासतौर पे जो लोकल छत्तीसगढ़ का जो current affairs है उससे रिलेटेड आप देख रहे हैं कि कुछ वक्त आ, कुछ वक्त से आपकी वीडियोस नहीं आ रहे थे। उसकी कुछ वजह थी आ, जो अनअवॉइडेबल थी, जिस वजह से वो वीडियोस नहीं आ रहे थे। पर कल सैटरडे के दिन आपके जो सीजी के current affairs के वीडियो है वो वापस रिज्यूम हो जाएंगे। कल से आपका हर सैटरडे अब आपको सीजी के पोखराज सर के current affairs के वीडियो अवेलेबल रहेंगे, ठीक है। तो do not panic, आपकी चीज़ें जो भी मिस हो रही हैं वो धीरे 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 सभी चीज़ कवर करा दी जाएगी। थोड़ा डिले ज़रूर हुआ है, थोड़ा बीच में गैप ज़रूर हुआ है, लेकिन हम हमारी कोशिश पूरी है कि हम आपकी प्रिपरेशन में कोई कमी ना रहने दें, ठीक है। तो फ़िलहाल आज के इस सेशन में हम आगे बढ़ते हैं। आज के इस वीडियो में हम लास्ट वीक जो चार पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़ पॉलिटी के सेक्शन में रही उसको देखेंगे। So let's first have a news at a glance. News flash देख लेते हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स रहीं। तो भाई सबसे पहले राज्यसभा में चार नए मेंबर्स जो हैं वो नॉमिनेट किए गए हैं। कौन है होते हैं वो चार नए मेंबर्स और ये नॉमिनेटेड मेंबर्स का क्या इंपॉर्टेंस है, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न है, कौन इन्हें नॉमिनेट करता है, किस संवैधानिक प्रावधान के तहत करता है, वो हम देखेंगे। उसके अलावा केंद्रीय मंत्रिमंडल में थोड़ा सा फेरबदल हुआ है। दो मंत्रियों के इस्तीफे के बाद उनके जो प्रभार हैं वो दूसरे मंत्रियों को दे दिए गए हैं। तो इससे जुड़े कुछ डायनेमिक डायनेमिक और स्टैटिक पार्ट को हम देखेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ होगी जो काफ़ी विवाद में भी रह, रह रहा है पिछले कुछ दिनों से। नए संसद भवन के शीर्ष टॉप माउंट पर जो नया नेशनल एम्बलम इनॉग्रेट किया है प्रधानमंत्री मोदी ने, उससे संबंधित उस नेशनल एम्बलम का जो स्कल्पचर है, उसकी जो मूर्ति है, उसकी कुछ स्पेशलिटीज़, उसके जो कुछ स्पेशल फीचर्स हम देखेंगे कि क्या ख़ास बात है इस नेशनल एम्बलम में। नेक्स्ट न्यूज़ है एक हिस्ट्री से रिलेटेड, एक नई आर्कियोलॉजिकल साइट ढूंढी गई है जिसका संरक्षण भारत का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया करेगा, जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है और वो जगह है कंगनहल्ली, कर्नाटका। और जो लास्ट न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं वो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है। भारत में जो जी ट्वेंटी ग्रुप है उसके शेरपा बदल गए हैं और अब उसके नए शेरपा अपॉइंट हुए हैं अमिताभ कांत। तो शेरपा क्या होते हैं, अमिताभ अमिताभ कांत से पहले भारत के और कौन शेरपा थे और जी ट्वेंटी ग्रुप क्या है, ये सारी चीज़ें हम इसके अंडर कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम कवर करेंगे। चलिए सबसे पहले हम फर्स्ट न्यूज़ पे आते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि चार नए मेंबर्स नॉमिनेट हुए हैं राज्यसभा के लिए।
कौन है वो मेंबर्स? आप तस्वीरों में भी देख पा रहे होंगे उनकी तस्वीरें, लेकिन अगर आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं तो ये गलत बात है। ये लोग इतने महान हैं कि फिल्म स्टार से ज़्यादा आप लोगों को इनको आइडेंटिफाई करके रखना चाहिए। बहरहाल अगर आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे तो ये नाम यहाँ पर लिखे हैं, ठीक। संगीतकार इलिया राजा, पूर्व एथलीट पीटी उषा, समाज सेवी वीरेंद्र हेगड़े और पटकथा लेखक वी विजयेंद्र प्रसाद गारू। ये चार लोगों को नॉमिनेट किया गया है राज्यसभा में। These four members have got nominated in Rajya Sabha. Ilaiyaraaja, PT Usha, Virendra Heggade और वी विजयेंद्र प्रसाद गारू। और कौन नॉमिनेट करता है भाई इंडिया में राज्यसभा में मेंबर्स को? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। भारत के जो राष्ट्रपति हैं श्री रामनाथ कोविंद, उन्होंने इन चार लोगों को राज्यसभा के सदस्यों के रूप में मनोनीत किया। अब बात आती है कि क्यों मनोनीत किया, कि वर्तमान में जो बारह सदस्य थे राज्यसभा में मनोनीत, उनमें से चार लोगों का कार्यकाल दो हज़ार बाईस जुलाई में समाप्त हो गया और इस वजह से उन चार सीटों पे वैकेंसी आने वाली थी। बिल्कुल इसीलिए उन चार सीटों पे इन चार लोगों को नॉमिनेट किया गया है। ठीक है, तो देखिए these four people are nominated. अगर आप उनका बैकग्राउंड देखेंगे कि वो कहाँ से हैं, तो सभी जानते हैं कि पीटी उषा जिन्हें उड़नपरी कहा जाता है वो केरल से हैं, इलिया राजा तमिलनाडु से, वीरेंद्र हेगड़े जो है वो कर्नाटक से हैं और विजेंद्र आंध्र प्रदेश से हैं, विजेंद्र प्रसाद आंध्र प्रदेश से हैं। तो इनके नाम याद रख लें कि कौन-कौन न्यू नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं। प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है और हम सभी जानते हैं कि राज्यसभा में ऐसे बारह नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। देखो, जिन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है आप ये जानते ही होंगे कि जो दोनों हाउसेज होते हैं लोकसभा और राज्यसभा, उसमें जितने सदस्य बैठे हुए रहते हैं वो दो तरीके से आते हैं, या तो वो निर्वाचित होकर आते हैं या तो वो मनोनीत होकर आते हैं। निर्वाचित यानी इलेक्टेड, मनोनीत यानी नॉमिनेटेड। लेकिन हाल ही में लोकसभा में जो आंग्ल भारतीयों का नॉमिनेशन था उस प्रावधान को समाप्त कर दिया गया, तो अब जो नॉमिनेटेड मेंबर्स है वो सिर्फ राज्यसभा में ही होंगे। लोकसभा में आज के बाद से सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य ही होंगे, क्योंकि उसमें जो एंग्लो इंडियंस का नॉमिनेशन है वो प्रावधान को समाप्त कर दिया गया। पर राज्यसभा में तो है नॉमिनेटेड मेंबर्स का प्रावधान, तो बिल्कुल उसी नॉमिनेटेड मेंबर के प्रावधान के तहत ये मेंबर्स जो हैं वो नॉमिनेट किए गए हैं। बारह मेंबर्स नॉमिनेट होते हैं, जैसे इनमें से किसी का भी कार्यकाल समाप्त होता है कुछ नए मेंबर्स को इन बारह की संख्या पूरी करने के लिए नॉमिनेट कर दिया जाता है। ये जो मेंबर्स होते हैं हम जानते हैं कि ये कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा यानी art, science, literature and social service के फील्ड से होते हैं। और राष्ट्रपति को ये नॉमिनेशन का जो अधिकार मिला हुआ है ये अनुसूची चार, जिसमें राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित बातें की गई हैं, के तहत अनुच्छेद फोर वन और आर्टिकल एट्टी टू के तहत ये पावर दिया गया।
यानी मेंबर्स के नॉमिनेशन का जो पावर है, जो नॉमिनेशन किया गया है वो शेड्यूल फोर, आर्टिकल फोर वन और आर्टिकल एट्टी वन के तहत राष्ट्रपति ने किया है। ठीक, सॉरी 82 के तहत राष्ट्रपति ने किया है और इस आर्टिकल 82 के तहत इन चार फील्ड से संबंधित जो व्यक्तित्व है उनको राज्यसभा में नॉमिनेट किया जा सकता है। और आप देख पा रहे होंगे कि अभी जो लोग नॉमिनेट हुए हैं वो इन्हीं फील्ड में से हैं, सिवाय पीटी उषा के। कई लोगों के दिमाग में अभी से क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि पीटी उषा तो इन चारों में से किसी भी क्षेत्र में नहीं आती, वो तो सीधा-सीधा खेल कूद यानी कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, तो फिर कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा में उनको कैसे इंक्लूड किया गया? तो देखिए, ये विवाद पहले भी जन्मा था जब सन 2012 में सचिन तेंदुलकर को राज्यसभा के लिए नॉमिनेशन मिला था, तो उस वक्त ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया था, मतलब इसका इंटरप्रिटेशन जो है वो कोर्ट ने किया था और वहाँ पे ये व्याख्या दी गई थी, दलीलें दी गई थी कि हमारे संविधान में ये चार आधार लिखे ज़रूर हैं। गौर से सुनना मैं क्या कह रही हूँ, हमारे संविधान में ये चार आधार लिखे ज़रूर हैं कि राज्यसभा में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे वो इन चार क्षेत्रों से होंगे, लेकिन वो सिर्फ इन चार क्षेत्रों से होंगे ऐसा नहीं है। दूसरे क्षेत्रों में भी अगर किसी ने उल्लेखनीय योगदान दिया है तो उन्हें भी नॉमिनेट किया जा सकता है, जैसे कि शिक्षा का क्षेत्र है, जैसे कि खेलकूद का क्षेत्र है और इत्यादि भी, यानी इसके अलावा भी कोई ऐसा क्षेत्र है जिसकी परिभाषा में नहीं आता तो उन्हें भी नॉमिनेट किया जा सकता है। तो भाई उस टाइम देखा गया कि खेलकूद के क्षेत्र में एक इम्पॉर्टेंट नाम आ रहा था, तो इस वजह से उसी आधार पर सचिन तेंदुलकर का जो नॉमिनेशन था उसको वैलिड करार दिया गया और उसके बाद से अब स्पोर्ट्स पर्सन भी नॉमिनेट किए जाते हैं। तो याद रखिएगा कि अगर स्पोर्ट्स पर्सन को नॉमिनेट किया जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि स्पोर्ट्स, एजुकेशन ऐसे कुछ फील्ड को ओरिजिनल आर्टिकल में ऐड किया गया है। आज भी आप आर्टिकल 82 में देखोगे तो ये चार आधार ही दिए हुए हैं, पर स्पोर्ट्स एजुकेशन के लोगों को नॉमिनेट करने से कोई मनाही भी नहीं है, तो यूजुअली अब इस क्षेत्र के लोगों को भी नॉमिनेट किया जाता है। समझ में आ रही बात? तो देखिए, स्पोर्ट्स पर्सन को नॉमिनेट किया जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि संविधान में कोई संशोधन हुआ है और इन आधारों में कोई बदलाव हुआ है, पर क्योंकि इन आधारों में ये नहीं लिखा है कि केवल इन्हीं से संबंधित लोगों को नॉमिनेट किया जाएगा, केवल शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है, इसलिए दूसरे क्षेत्रों के भी नॉमिनेशन अलाउड हैं और इसी वजह से स्पोर्ट्स पर्सन को भी अलाउ किया जा रहा है और इसी वजह से पीटी उषा को भी नॉमिनेट किया जा रहा है। बाकी अगर आप देखेंगे तो इलिया राजा संगीत मतलब वो कला क्षेत्र से हैं, ठीक, वीरेंद्र हेगड़े समाज सेवा यानी कि समाज सेवा के क्षेत्र से हैं और पटकथा लेखक विजेंद्र प्रसाद, ये भी कहीं ना कहीं आप कला और साहित्य के क्षेत्र से दोनों से आप इनको रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा संवैधानिक प्रावधान ये है, राष्ट्रपति नॉमिनेट करता है, बारह लोगों को नॉमिनेट कर सकता है, ये आधार होते हैं, ठीक, लेकिन सिर्फ ये आधार नहीं होते, दूसरे उल्लेखनीय आधारों को भी लिया जा सकता है। राज्यसभा में चाहे निर्वाचित सदस्य हो चाहे मनोनीत सदस्य हो, उनका कार्यकाल होता है छः वर्ष।
तो वर्तमान में जो 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स थे उनमें से 4 सदस्यों का 6 वर्ष का कार्यकाल समाप्त हो गया। 4 नॉमिनेटेड सदस्य का अभी जुलाई 2022 में उनका 6 वर्ष का कार्यकाल समाप्त हो रहा है, तो कार्यकाल समाप्त हो रहा है तो 4 वैकेंसी आई, उन्हीं में इन 4 नए लोगों को नॉमिनेट किया गया। क्लियर है चीज़, समझ में आई बात? तो भाई डायनेमिक पार्ट है, आपको इन चारों के फील्ड और चारों के नाम याद रखने कि कौन कौन नॉमिनेट हुआ है। इसके अलावा पूरे 12 सदस्यों की लिस्ट भी निकाल कर रख लेंगे कि वर्तमान में इन लोगों को मिलाने के बाद टोटल 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स राज्यसभा में कौन है। ठीक है, ये पार्ट आप डायनेमिक पार्ट में कवर करके रखेंगे। और स्टैटिक पार्ट में नॉमिनेटेड मेंबर्स से रिलेटेड सारे प्रावधान कि कौन नॉमिनेट करता है, कितने मेंबर्स नॉमिनेट होते हैं, कहाँ होते हैं, कितने वर्ष उनका कार्यकाल होता है। नॉमिनेटेड मेंबर्स याद रखिएगा कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में तो पार्टिसिपेट नहीं करते, पर वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में ज़रूर पार्टिसिपेट करते हैं। उपराष्ट्रपति का चुनाव जब भी होता है, मैंने पिछले current affairs में भी कवर करवाया था कि लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य उसमें हिस्सा लेते हैं, और सभी सदस्य का मतलब कि राज्यसभा के आपके नॉमिनेटेड मेंबर्स भी इसमें हिस्सा लेते हैं। ठीक, कुछ लोगों का ये क्वेश्चन भी रहता है कि क्या मैडम नॉमिनेटेड मेंबर एक कोई मंत्री बन सकता है, मतलब यदि कोई व्यक्ति नॉमिनेट किया गया है तो क्या उसे कोई मंत्री का प्रभार दिया जा सकता है? तो अगर मैं संवैधानिक प्रावधानों के हिसाब से बोलूं तो हाँ, क्योंकि लोकसभा या राज्यसभा का कोई भी जो सदस्य है वो मंत्री बन सकता है। लेकिन अगर मैं व्यवहारिक तरीके से बोलूं, प्रैक्टिकल बिहेवियरल तरीके से बोलूं या तार्किक तरीके से बोलूं तो ये पॉसिबल नहीं, क्योंकि मंत्री तो उसी पार्टी का सदस्य बनेगा जिस पार्टी की मेजॉरिटी है। नॉमिनेटेड मेंबर्स किसी पार्टी को बिलोंग नहीं करते हैं। अगर वो छः महीने के अंदर अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं, देखो आप एंटी डिफेक्शन लॉ में पढ़ते हैं ना कि एक बार अगर कोई मेंबर नॉमिनेट हो गया और अगर उसने छः महीने के अंदर अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन कर लिया तो वो उस पार्टी का सदस्य कहलाएगा। पढ़ा है हमने ये चीज़ एंटी डिफेक्शन लॉ में। और ये छः महीने के बाद वो ज्वाइन करता है किसी पार्टी को तो फिर उसको निकाल दिया जाएगा, उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ऐसा है एक एकदम एक्सट्रीम केस में जाऊं मैं तो अगर वो छः महीने के अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन कर देते हैं और वो पार्टी रूलिंग पार्टी होती है, वो रूलिंग पार्टी चाहे तो इस नॉमिनेटेड मेंबर को मंत्री भी बना सकती है। तो संवैधानिक तरीके से बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर ये नॉमिनेटेड मेंबर कोई पार्टी को ज्वाइन नहीं करते और सिर्फ मनोनीत सदस्यों के रूप में रहते हैं तो जाहिर सी बात है ना, ये मेजॉरिटी इनकी थोड़ी रहेगी, फिर सिर्फ सांसद ही कहलाएंगे। तो मेजॉरिटी जिसकी रहेगी, सरकार उन्हीं की रहेगी, तो मंत्री भी उन्हीं के रहेंगे, तो फिर ये कैसे बनेंगे? ठीक है, तो देखो संवैधानिक तरीके से तो ऐसा हो सकता है, पर ये बात व्यवहारिक नहीं है, ये बात लॉजिकल नहीं है, ये बात प्रैक्टिकल नहीं है। ठीक है, आई होप नॉमिनेटेड मेंबर से रिलेटेड कुछ क्वेरीज जो थी वो मैंने आपकी सॉल्व की। बाकी बेसिक स्टैटिक बैकग्राउंड ये रहा और ये नाम आप याद रख लेंगे चार नए नए मेंबर्स का। ठीक है, चलिए I hope आपको ये समझ में आए। बढ़ते हैं हम अगली न्यूज़ में।
केंद्रीय मंत्रिमंडल में दो प्रभार बदले गए। अभी मैंने आपको बताया ना कि राज्यसभा में कुछ सदस्यों का कार्यकाल जो है उसका अंत हुआ है, उनमें सिर्फ और सिर्फ नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं हैं, कुछ आपके इलेक्टेड मेंबर्स भी हैं जिनका कार्यकाल समाप्त हुआ है। और ऐसे दो इलेक्टेड मेंबर्स जो राज्यसभा के हैं और उनका कार्यकाल समाप्त हुआ है, उनमें है मुख्तार अब्बास नकवी और आरसीपी सिंह। मुख्तार अब्बास नकवी और आरसीपी सिंह, इन दोनों का ही राज्यसभा का जो छः साल का कार्यकाल है वो समाप्त हुआ है। इन दोनों के पास ही, क्योंकि ये सत्ताधारी दल के दोनों नेता थे, राज्यसभा के सदस्य थे लेकिन सत्ताधारी दल के थे, इस वजह से इन दोनों के पास दो मंत्रालय थे, ठीक है। और इन दोनों के रिटायरमेंट के बाद इनके जो मंत्रालय हैं वो दो वर्तमान मंत्रियों को सौंप दिए गए। तो देखिए, महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी, जो ऑलरेडी आपकी women and child development minister है, उन्हें मुख्तार अब्बास नकवी का मंत्रालय सौंपा गया, जो कि आपका मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स यानी कि अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय। तो इनके पास एडिशनल चार्ज दिया गया है अल्पसंख्यक मामलों का, जो पहले मुख्तार अब्बास नकवी का था। उनके रिटायरमेंट के बाद ये वाला चार्ज स्मृति ईरानी को दे दिया गया, ठीक है। तो इसके तहत अब ऐसा हो गया कि स्मृति ईरानी अब महिला एवं बाल विकास मंत्री तो हैं ही, साथ ही साथ इस मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार भी यही संभालेंगी। बिल्कुल यही केस हुआ है ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ। ज्योतिरादित्य सिंधिया पहले से ही सिविल एविएशन मिनिस्टर यानी कि नागरिक उड्डयन मंत्री हैं, और इनको आरसीपी सिंह का जो स्टील मिनिस्ट्री है यानी इस्पात मंत्रालय है वो सौंप दिया गया है। तो इनका ओरिजिनल प्रभाव प्रभार है नागरिक उड्डयन मंत्री का, और अब अतिरिक्त प्रभार ये संभालेंगे आरसीपी सिंह का जो मंत्रालय है इस्पात मंत्रालय, ठीक है। तो ये जो छोटे-छोटे डायनेमिक चेंजेस होते हैं आपके जो ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स होते रहते हैं ना बीच-बीच में, उसमें आते हैं, क्योंकि सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में वर्तमान में किसके पास कौन सा मंत्रालय है ये अक्सर ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, और अगर उसमें कोई हाल फिलहाल में करंट में फेरबदल हुआ है तो फिर पूछे जाने के चांसेस और ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा कि कौन लोग रिटायर हुए, उनके पास कौन सा मंत्रालय था और अब वो मंत्रालय नया किसको मिला है, और इन लोगों के पास पहले से कौन सा मंत्रालय है, ठीक। अब आप कहेंगे कि ऑलरेडी जिनके पास मंत्रालय है उन्हीं को क्यों दिया गया, नए लोगों को भी तो दिया जा सकता था। तो जवाब है हाँ, दिया जा सकता था। हो सकता है कुछ वक्त के अंदर किसी और को दिया भी जाएगा, पर याद रखिएगा हम पढ़ते हैं स्टैटिक पार्ट में कि नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट 2003, इस संशोधन के तहत एक अपर लिमिट लगाई गई थी मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या पर। इस संशोधन के तहत ये तय किया गया था कि अब से, यानी इस संशोधन के बाद से केंद्रीय मंत्रिमंडल में, गौर से सुनेंगे, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की जो कुल संख्या है वो लोकसभा की कुल संख्या, जैसे कि 545 है आपकी कुल संख्या, लोकसभा की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं हो सकते। मतलब आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो टोटल मंत्री हैं उनकी संख्या 15% ऑफ लोकसभा से ऊपर नहीं हो सकती है। ठीक है, it should always be less than. अगर मैं इसको सही से मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करूं तो council of minister strength should be less than the 15% of Lok Sabha. Lok Sabha के 15% से कम होना चाहिए। अब लोकसभा में कुल स्ट्रेंथ है 545, ठीक है, अगर उसका आप 15% निकालते हो तो 81 आता है। मतलब ये कि केंद्रीय मंत्रालय में ये जो मंत्रिपरिषद है उसमें जो मंत्रियों की संख्या है वो 81 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 81 से कम ही होना चाहिए। समझ रहे हैं? पढ़ा है हमने, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट हाईलाइट होता है इसमें, और ये नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट के जरिए याद रखना आर्टिकल 75 में प्रावधान जोड़ा गया है। आर्टिकल 75 काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से रिलेटेड बहुत सारे प्रावधानों को बताता है, और इसी आर्टिकल 75 के तहत इस अमेंडमेंट में कुछ चेंज किए गए और बोला गया कि अब मंत्रियों की संख्या 15% से कम ही होगी। तो ये लोग कोशिश करते हैं कि एक मंत्री ही कई प्रभार संभाल ले अगर वो समर्थ है, अगर वो हैंडल कर सकता है तो एक मंत्री ही एक से ज़्यादा प्रभार को संभाल ले, ताकि आगे अगर ज़रूरत पड़े तो हम ऐसा स्कोप रखें कि हमारे पास उस 15% तक पहुंचने के लिए कुछ मंत्री वेकेंट रहें, कुछ नया प्रभार बनाना पड़े, कोई नया मंत्रालय लाना पड़े तो ऐस उसके लिए हमारे पास स्कोप रहे। तो कोशिश की जाती है कि वर्तमान में ही अगर हो सके तो मौजूदा जो मंत्री हैं उनको एक से ज़्यादा प्रभार दे दिया जाता है। वर्तमान काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बात करें हम सेंट्रल की, उसमें 31 मिनिस्टर हैं जिसके मुखिया प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, तो प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता के साथ सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो वर्तमान संख्या है वो 31 है। ये बढ़ भी सकती है, लेकिन इसमें ऐसा है कि ऊपर अपर लिमिट को थोड़ा सा दूर ही रखा जाता है कि एक्सट्रीम कंडीशन में उस तक हम और मंत्रियों का सृजन कर सकें। इसलिए कोशिश की जाती है कि ये 30, 32, 35 लोगों में ही सारे प्रभारों को बांट दिया जाए, ताकि वो ऊपरी जो सीमा है वहाँ तक के मामला पहुँचे ना और उसका उल्लंघन कभी ना हो पाए। समझ में आ रही है बात? ठीक है, तो डायनेमिक पार्ट तो भाई ऐसा है कि मंत्रियों के प्रभार दिए गए, इनका कार्यकाल समाप्त हुआ, मंत्रियों के नाम, उनके पुराने प्रभार, नए प्रभार याद रखिएगा। ठीक, वर्तमान में मंत्रिपरिषद में कितने मंत्री वो याद रखिएगा। और स्टैटिक पार्ट में आप याद रखिएगा आर्टिकल 75 जिसमें मंत्रिपरिषद से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं, और याद रखिएगा नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट 2003 जिसके तहत ये कोशिश की जाती है कि वर्तमान किसी मंत्री को ही अतिरिक्त प्रभार दे दिया जाए और ज़रूरी हो तभी वो प्रभार किसी और को दिया जाए, क्योंकि 15% से ज़्यादा मंत्रियों की संख्या नहीं हो सकती है मंत्रिपरिषद में। ठीक है, और इन दोनों ये लोग क्यों रिटायर हुए? क्योंकि इनका राज्यसभा का जो छः साल का कार्यकाल था वो पूरा हो गया था और ये दोनों राज्यसभा के सदस्य थे। क्लियर है चीज़? ठीक है, I hope आपको समझ में आया। इस न्यूज़ में छोटी छोटी डायनेमिक और स्टैटिक येट इंपॉर्टेंट बातें हैं। ठीक, चलिए बढ़ते हैं हम अगले न्यूज़ में। ठीक, तो भाई पिछले कुछ दिनों से अगेन विवादों में रहा, हाईलाइटेड भी रहा। एक इंपॉर्टेंट, अ, जो सेक्शन है वो है नेशनल एम्बलम का इनॉग्रेशन। ग्यारह जुलाई मंडे के दिन प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन के जो मुख्य भवन है उसके शीर्ष पर, उसके टॉप माउंट पर हमारे राष्ट्रीय प्रतीक की एक सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किया है। By far it is considered as the biggest statue of our national emblem. हमारे राष्ट्र प्रतीक, राष्ट्र प्रतीक की अब तक की इंडिया की सबसे बड़ी मूर्ति बताई जा रही है, जिसका अनावरण ग्यारह जुलाई को प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन के टॉप माउंट पर यानी शीर्ष स्थल पर किया है। ठीक है, क्या है इसकी खासियतें वो देख लेते हैं और विवाद किस बात पर है वो देख लेते हैं। हालांकि विवादों पर नज़र आपका नहीं रहना चाहिए अगर आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, पर फिर भी विवादों की वजह से जब कोई चीज़ हाईलाइट हो जाती है तो उसका स्टैटिक पार्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन की छत पर बने राष्ट्रीय प्रतीक का अनावरण किया। प्रतीक जो है वो कांस्य से निर्मित है। ठीक है, कांसे से बनी हुई है ये मूर्ति। इसकी ऊंचाई साढ़े छः मीटर है और इसका वजन करीब नौ हज़ार पाँच सौ किलोग्राम है। ठीक, प्रतीक को सपोर्ट करने के लिए, इस पूरे स्टैचू को सपोर्ट करने के लिए एक छः हज़ार पाँच सौ किलोग्राम का वजनी एक स्टील का सपोर्टिंग सिस्टम भी बनाया गया है। यानी अपने आप में नेशनल एम्बलम का जो स्कल्पचर है वो साढ़े नौ हज़ार पाँच सौ किलोग्राम का है और इसका एक सपोर्टिंग जो स्ट्रक्चर है वो छः हज़ार पाँच सौ किलोग्राम का भी बनाया गया है। इस मूर्ति के जो मूर्तिकार हैं, जिन्होंने इस मूर्ति को संसद भवन पर बनाया है, उनका नाम है सुनील देवरे। ठीक है, ग्यारह जुलाई मंडे के दिन इसका इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री मोदी ने संसद भवन में किया। ये बेसिक बातें हैं जो आपको डायनेमिक पार्ट में जाननी है। डायनेमिक में इतना ही, किसके बनी हुई है, क्या ऊंचाई है, क्या वजन है, किसने इनॉग्रेशन किया, कहाँ पर स्थित है। ठीक है, अब आते हैं हम थोड़ा सा इसके स्टैटिक पार्ट में। स्टैटिक पार्ट ये है कि हम सभी जानते हैं हमारा नेशनल एम्बलम है। National emblem is an adaptation of Ashoka's lion capital at Sarnath. Sarnath, Sarnath में अशोक का जो लायन कैपिटल है उसी का अडेप्टेशन लेकर के हमने अपना राष्ट्रीय प्रतीक बनाया। हमारे नेशनल जो एम्बलम है उसके जो ओरिजिनल आर्टिस्ट है, जिन्होंने उसको डिज़ाइन किया ओरिजिनल, ठीक है, उनका नाम है दीनानाथ भार्गव। दीनानाथ भार्गव।
याद रखिएगा, सुनील देवरे याद नहीं रखेंगे आप, सुनील देवरे डायनेमिक में याद रखेंगे जिन्होंने संसद भवन के ऊपर इस मूर्ति को बनाया। पर हमारे ओरिजिनल नेशनल एम्बलम जिसको लायन कैपिटल से अडेप्ट करके बनाया गया, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन लागू होते जिसे अडॉप्ट किया गया इंडिया में as, as a national emblem, उसका ओरिजिनल डिज़ाइन बनाया था दीनानाथ भार्गव ने, ठीक है। और ये अशोक के लायन कैपिटल से लिया गया है और सभी जानते हैं ये चीज़ें, हर कोई जानता है, फिर भी मैं दोहरा दूं, इस नेशनल एम्बलम में कुल मिलाकर के फोर लायंस हैं और ये जो चार लायंस हैं उसमें अगर आप एम्बलम को देखते हैं टू डी तरीके से तो तीन लायन विजिबल होते हैं, पीछे वाला जो लायन है, जो शेर है, वो दिखता नहीं है। जैसे कि आप इस तस्वीर में देख पा रहे हैं, तीन लायंस विजिबल हैं। वैसे अगर आप ये चार लायंस की बात करें तो ये power, courage, confidence and pride, power, courage, confidence and pride, इन चार क्वालिटीज़ को चिन्हित करते हैं कहा जाता है हमारे नेशनल एम्बलम के ये चार लायंस, ठीक है। एक पावर को, एक करेज को, यानी कि एक शक्ति को, एक साहस को, एक कॉन्फिडेंस को और एक हमारे मान को, प्राइड को इंगित करता है। तो इसलिए नेशनल एम्बलम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक साइन है और हम सभी जानते हैं कि इसके नीचे हमारा आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, यानी ट्रुथ ऑलवेज ट्रायम्फ्स, ये लिखा हुआ रहता है। इसका जो पेडेस्टल है जिसके ऊपर ये चार शेर खड़े रहते हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि बीच में एक अशोक चक्र होता है जिसमें चौबीस तिलियां होती हैं और हमको तीन इसमें एनिमल्स देख मिलते हैं। एक आपको गैलोपिंग हॉर्स दिखता है, यानी एक घोड़ा दिखता है, उसके अलावा हमको दिखता है एक बुल और एक एलिफेंट। वैसे देखा जाए तो बीच बीच में लोटस नुमा सिंबल के साथ चार एनिमल्स हैं इसमें, एक हॉर्स है, एक बुल है, एक एलिफेंट है और एक लायन भी है, पर पीछे वाला लायन जो है वो दिखता नहीं। एक तरफ हॉर्स दिखता है, एक तरफ बुल दिखता है और एक तरफ एलिफेंट। ये तीन हमको मेनली दिखते हैं इसके पेडेस्टल पर, एक एबैकस पर, जिसके ऊपर ये चार लायंस खड़े हुए हैं, ठीक है। याद रखिएगा ये ओरिजिनली सारनाथ स्तंभ से लिया गया एक चिन्ह है, एक पूरा डिज़ाइन है जिसे नेशनल एम्बलम के तौर पर डिज़ाइन किया था दीनानाथ भार्गव ने, ठीक है। ये इसका कुछ बैकग्राउंड, इसका कुछ स्टैटिक पार्ट, हालांकि ये जनरल नॉलेज है और इंडिया में रहने वाले हर सिटीजन को ये पता होना चाहिए, पर इन केस इनमें से कोई एक आध पॉइंट आपको नहीं पता होगा, इसलिए मैंने इन चीज़ों को दोहराया। आपका डायनामिक पार्ट वो है जो यहाँ लिखा है, बाकी बैकग्राउंड में everything about national emblem. By far ये कंसिडर किया जा रहा है कि ये सबसे बड़ी नेशनल एम्बलम की मूर्ति है इंडिया में, ठीक। विवाद थोड़ा बहुत जो पॉलिटिकल स्टॉर्म आया है वो इसकी वजह से आया है कि इसमें जो शेर को दिखाया गया है आप देख सकते हैं, it is looking as a ferocious lion.
मतलब कुछ ओपोनेंट्स ये कह रहे हैं कि ये एक एंग्री लायन को दिखाया जा रहा है, एक गुस्से में शेर को दिखाया जा रहा है, जबकि हमारे वास्तव राष्ट्रीय प्रतीक के चिन्ह में जो शेर है वो शांत दिखाई देता है, जबकि इसमें जो है ये गुस्से में दिखाई दे रहा है। अब इसकी व्याख्याएं, इसके तर्क वितर्क बहुत सारे हो रहे हैं। कुछ लोग हैं जो इस नए प्रतीक का सपोर्ट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अब इंडिया जो है वो एक मम लायन के जैसे नहीं है, अब वो एक अटैकिंग लायन के जैसे है। चौतरफा हमारा करेज, हमारा प्राइड, हमारा कॉन्फिडेंस जो है वो अग्रेसिव तरीके से दिख दिखाने के लिए ऐसी मूर्ति बनाना सही है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि इस मूर्ति को बनाने से हमने हिस्ट्री को डिसरिस्पेक्ट किया है, ओरिजिनल डिज़ाइन को डिसरिस्पेक्ट किया है और ये गलत है। बहरहाल इस नई मूर्ति में जो लायन का पोस्चर है, उसका जो फेशियल एक्सप्रेशन है, जिसमें वो शांत ना रहकर फेरोशियस दिख रहा है, वो एंग्री दिख रहा है, उसके कई सारे लोग सपोर्ट कर रहे हैं, कई लोग अपोज कर रहे हैं और अपोजिशन और पक्ष में तो ये बात चलती ही रहती है, आप विवादों में ज़्यादा ना उलझे, ठीक है। तो बहरहाल इस पर ये विवाद हुआ, इस वजह से न्यूज़ हाईलाइट भी हुई। आप इसके स्टैटिक और डायनेमिक पार्ट पर ध्यान दें, ठीक है। तो दैट इज़ इट, इस न्यूज़ से रिलेटेड इतनी ही बात, बढ़ते हैं हम आगे, ठीक। ओहो, अगला ये जो न्यूज़ है अगली, ये हिस्ट्री से रिलेटेड है। बहुत ज़्यादा मैं इसके बैकग्राउंड के स्टैटिक में नहीं जाऊंगी। आप जानते हैं कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारत का पुरातात्विक विभाग, लगातार भारत के इतिहास को खंगालने की कोशिश करता रहता है। भारत के इतिहास के वो अनछुए पहलू जिनसे हम आज भी अनजान हैं, उससे हमें ये ऐसा ही दर्शन हमको करवाता है उन अनछुए पहलुओं का। लगातार खुदाई के ज़रिए हमें बहुत सारे इतिहास के ऐतिहासिक और पुरातात्विक स्थल मिलते हैं, जिससे हमारे हिस्ट्री के नए नए आयाम हमारे सामने आते हैं। बिल्कुल ऐसा ही एक स्थल हमें मिला है कर्नाटका में, कंगनहल्ली में। कंगनहल्ली कर्नाटका में एक बौद्ध स्थल मिला है जो संभवतः मौर्य और सातवाहन काल का है। आप जानते ही हैं कि मौर्यों में जो अशोक हैं उन्होंने बौद्ध धर्म से संबंधित बहुत सारे स्थल बनाए। शिलालेख हो, स्तंभ लेख हो, या फिर गुफाएं हो, या फिर दूसरे पेंटिंग्स हो, या कोई और चिन्ह हो, इन्होंने कई सारी चीज़ों को बौद्ध धर्म को ही डेडिकेट किया है। और अशोक के समय बहुत सारे स्तूपों से लेकर, विहारों से लेकर, चैत्यों से लेकर बौद्ध धर्म से जुड़े बहुत सारे स्मारकें बनाई गई। तो हमें कंगनहल्ली कर्नाटका में ऐसा ही एक बौद्ध स्थल मिला है जो संभवतः अशोक ने बनाया है और इसके कुछ अंशों का जो लेना देना है वो सातवाहन काल के राजाओं से भी है। तो मौर्यों और सातवाहन काल से संबंधित एक स्थल हमको मिला है जिसका नाम है कंगनहल्ली कर्नाटका। बिल्कुल प्योर डायनेमिक पार्ट के लिए आप इसे याद रखेंगे।
तो जब इसमें से हमें बहुत सारे साक्ष्य मिले, बहुत सारे इतिहास की इंपॉर्टेंट चीज़ें मिली, तो फिर एएसआई यानी कि भारत का जो पुरातात्विक सर्वेक्षण आपका डिपार्टमेंट है, उसने इस जगह को एक बौद्ध स्थल के जैसे संरक्षित करने का फैसला लिया है। जैसे कि आप पहली लाइन पढ़ सकते हैं, एएसआई कर्नाटका के कलबुर्गी ज़िले में कंगनहल्ली सन्नति स्थल का हिस्सा के पास भीमा नदी के तट पर प्राचीन बौद्ध स्थल का संरक्षण करेगा। यानी इसे बाकायदा जैसे कि कोई आर्कियोलॉजिकल साइट को प्रोटेक्शन दी जाती है, अब वैसा प्रोटेक्शन दिया जाएगा because we have found many many archaeological evidences over here. अब अगर आप सेकेंड लाइन देखेंगे तो उन सभी आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस का मैंने एक उल्लेख किया कि क्या-क्या मिला हमको। हमको मिले यहाँ पे अशोक के शिलालेख, कहा जाता है तीस से ज़्यादा शिलालेख मिले हैं यहाँ पर, कई बड़े-बड़े पत्थरों पर ये शिलालेख लिखे गए, जाहिर सी बात है शिलालेख तो पत्थरों पर लिखेंगे, पर तीस से ज़्यादा हमको शिलालेख मिले। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है महास्तूप। कहा जाता है कि अशोक ने जितने स्तूप बनाए, आप जानते हैं कि स्तूप जो है वो बुद्धिज्म में गौतम बुद्ध की मृत्यु का प्रतीक है। गौतम बुद्ध के अवशेष या बड़े-बड़े बौद्ध भिक्षुओं से जुड़ी कुछ अवशेषों को स्तूप में संरक्षित करके रखा जाता है। अशोक ने स्वयं कई सारे स्तूपों का निर्माण किया था, जैसे कि भरहुत का स्तूप, जैसे कि सांची का स्तूप, धर्मराजिका का स्तूप और ऐसे न जाने कितने ही, ठीक है। और समय-समय पर एएसआई को ऐसे कई स्तूपों का जो अंश है वो हर जगह मिलता ही जाता है, और उनमें से एक स्तूप है महास्तूप जो हमें कंगनहल्ली कर्नाटका से मिला है। और ऐसा एक दावा है कि उस समय के जितने बड़े-बड़े स्तूप हैं उनमें से एक स्तूप ये है। ये जो महास्तूप हमको मिला है उस समय अशोक द्वारा निर्मित सबसे बड़े स्तूपों में से एक है, ठीक। तो अशोक की जो अभिलेख है उसमें इस महास्तूप को रिफर किया है एज अधोलोक, अधोलोक महाचैत्य, महाचैत्य मतलब जिसे हम महास्तूप कह रहे हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा है साइज में, इसको अशोक के वो अभिलेख जो यहाँ से मिले हैं उसमें अधोलोक महाचैत्य नाम से रिफर किया गया है और इसमें सातवाहन राजाओं का भी बाद में योगदान आता है, ठीक है। तो महास्तूप अ, हमको मिला, अशोक के शिलालेख मिले, जातक कथाएं जो कि बुद्धिज्म से संबंधित कथाएं हैं उनकी मूर्ति कलात्मक प्रतिपादन मिले, सातवाहन राजशाही और अशोक द्वारा विभिन्न भागों में भेजे गए बौद्ध मिशनरियों के कुछ अद्वितीय चित्रण मिले। ने सातवाहनों ने या अशोक ने जो भी बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए कार्य किए, उन जिन लोगों को भेजा उनके चित्रण भी हमको यहाँ पर मिले हैं। विभिन्न धर्म चक्रों से सजाए गए बहत्तर मृदक पट्टी मतलब ड्रम स्लैब्स जो होते हैं वो हमको मिली। उसके अलावा यक्ष और सिंह की मूर्तियां भी यहाँ पर प्राप्त हुई हैं जो सब के सब बुद्धिज्म से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं।
ठीक, तो these were the evidences we found out in this particular place. You need to remember the name of the place and that is Kanganhalli, Karnataka. ठीक है, तो देखिए कई बार ना आपके मेंस में आता है कि बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ प्रमुख स्थलों के नाम लिखे, तो हम वहाँ पर कई बार अपने आप को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं उन स्थलों पे जहाँ पे गौतम बुद्ध का लेना देना था। हम कहते हैं कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी हुआ, लुम्बिनी में हुआ, उन्होंने अपना जो पहला प्रवचन दिया था वो सारनाथ में दिया था, ठीक है, कुशीनगर में उनकी मृत्यु हुई। तो हमें ऐसा लगता है बौद्ध धर्म से संबंधित स्थलों में सिर्फ उनका जन्म स्थल, मृत्यु स्थल और उनका निर्वाण स्थल यही आएगा, पर ऐसा नहीं है। ऐसी और सारी जगह जहाँ पे बौद्ध धर्म से जुड़े कुछ पिलग्रिमेज प्लेसेस को अशोक ने बनवाया है, कोई पिलर बनवाया है, कोई स्तूप बनवाया है, सांची भी बौद्ध धर्म से संबंधित है, भरहुत भी बौद्ध धर्म से संबंधित है। यानी अगर आपको बौद्ध धर्म से संबंधित स्थलों के नाम लिखने आते हैं तो गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े उस स्थलों का नाम तो आप लिखेंगे ही, साथ ही उन स्थलों के भी नाम लिख सकते हैं जहाँ पे अशोक ने कुछ निर्माण कार्य करवाए बुद्धिज्म से संबंधित। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो आपको ऐसा क्वेश्चन मेंस में मिलता है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, तो आप उसमें इसे भी ऐड कर सकते हैं और ये डायनेमिक के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर है? ठीक, तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ में इतना ही। अब बढ़ते हैं हम आज की लास्ट न्यूज़ में। अमिताभ कांत जी ट्वेंटी के लिए भारत के नए शेरपा नियुक्त किए गए। तो भैया आपने इनका नाम सुना होगा, जब नीति आयोग बहुत हाईलाइटेड था तब इनका ना, नाम भी काफ़ी हाईलाइटेड था। तो अमिताभ कांत जो नीति आयोग के पूर्व सीईओ हैं, उन्हें जी ट्वेंटी के नए शेरपा के रूप में नियुक्त किया गया है। इनसे पहले भारत में वाणिज्य और उद्योग उपभोक्ता मामलों के जो मंत्री हैं पीयूष गोयल, वो जी ट्वेंटी के शेरपा थे। अब इनकी सेवानिवृत्ति के बाद अमिताभ कांत जो हैं वो जी ट्वेंटी के शेरपा होंगे। ठीक, और एक बात जो लिखनी है आपको डायनेमिक पार्ट में याद रखनी है वो ये कि भारत के पास एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक के जी ट्वेंटी की अध्यक्षता होगी और इसी के तहत सन 2023 में जी जी ट्वेंटी के जो सम्मेलन होगा यानी कि जो समिट होगी वो भारत में होगी, क्योंकि अध्यक्षता इस एक साल के लिए हमारे पास है। तो 2023 का जो समिट होगा वो इंडिया में होगा। ये दो तीन न्यूज़ आपकी डायनेमिक के लिए और इनको रिलेट करने के लिए मैं कुछ स्टैटिक बातें भी आपको बताती हूँ। न्यूज़ क्या है कि अमिताभ कांत को पीयूष गोयल की जगह जी ट्वेंटी का भारत का नया शेरपा घोषित किया गया है और साथ ही एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वो इंडिया में है, इंडिया को मिली हुई है और 2023 में जी ट्वेंटी की जो समिट होगी वो इंडिया में होगी। क्लियर विद दैट? ठीक, ये डायनेमिक पार्ट। अब स्टैटिक पार्ट देखिए। सबसे पहली बात जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी, जिसका जिक्र मैंने एक, एक आध वीक पहले जब मैं जी सेवन पढ़ा रही थी तब भी किया था। जी ट्वेंटी एक इंटरनेशनल पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, बिल्कुल वैसे ही जैसे ब्रिक्स और जी सेवन होता है, जिसके अधीन 19 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन और ऐसे मिलाकर के कुल 20 इकाइयाँ आती हैं। इनमें ये जो 19 कंट्रीज हैं ये दुनिया की डेवलप्ड प्लस डेवलपिंग कंट्रीज दोनों मिलाकर हैं। यानी दुनिया में जितने विकसित और विकासशील देश हैं उन सभी का समूह जी ट्वेंटी कहलाता है। इनमें 19 देश और अकेले एक इकाई के रूप में यूरोपियन यूनियन शामिल है और जाहिर सी बात है इंडिया भी जी ट्वेंटी का एक मेंबर है। तो जैसे कि हम पढ़ते हैं कि जी सेवन सिर्फ और सिर्फ विकसित देशों का एक समूह है और हम पढ़ते हैं कि ब्रिक्स विकासशील देशों में ऊंची अर्थव्यवस्थाओं का समूह है, तो उसको अगर आप मिक्स कर दें, मतलब जी ट्वेंटी एक ऐसा समूह है जिसमें विकसित हाईएस्ट इंडस्ट्रियलाइज्ड देश भी हैं और जो विकासशील देश हैं वो भी शामिल है, अल्प विकसित देश इसके अंदर शामिल नहीं है। यानी दुनिया के कुल मिलाकर के जो स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमी के टोटल कंट्रीज हैं वो इस जी ट्वेंटी ग्रुप में शामिल है और इंडिया भी उसमें शामिल है। ठीक है, जी ट्वेंटी का गठन सन 1999 में हुआ था, याद रखें 1999 में जी ट्वेंटी का गठन हुआ था। ठीक, और रही बात अध्यक्षता की, तो आपको ये बता दूं कि इसकी अध्यक्षता जो है चेंज होते रहती है। जैसे मैंने कहा कि इस एक साल के लिए इसकी अध्यक्षता भारत को मिलेगी, वर्तमान में इसकी जो अध्यक्षता है वो इंडोनेशिया के पास है। 2021 से लेकर 2022 तक, 2021 से लेकर 2022 तक के इस जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वो इंडोनेशिया के पास थी और इसके बाद जो है वो भारत को अभी 1 दिसंबर से मिलने वाली है। और इसी वजह से जिसके पास भी अध्यक्षता होती है वही देश पूरे एक साल में जी ट्वेंटी की जितनी भी समिट, समिट्स होती है उसको ऑर्गेनाइज करवाता है। इसके शिखर सम्मेलन से लेकर इसके विदेश मंत्रियों की मीटिंग से लेकर इसके शेरपाओं की मीटिंग से लेकर सब कुछ। तो एक साल में उस जी ट्वेंटी संगठन की जितनी मीटिंग्स होगी, जितने कार्य होंगे, उसको मैनेज करने वाला देश वही होगा जो उस एक साल के लिए उसका अध्यक्ष होगा। मतलब अभी ये सारे कार्य कर रहा है इंडोनेशिया। 2021-22 में जो भी मीटिंग्स वो इंडोनेशिया ने ऑर्गेनाइज करवाई। अब 2022 से 23 में जो भी मीटिंग्स होगी वो इंडिया ऑर्गेनाइज करवाएगा। और इसी के तहत 2023 का जो शिखर सम्मेलन है, पहली बार 2023 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन इंडिया में होने वाला है। ठीक, रही बात शेरपा की, तो देखिए अलग-अलग देश अपने अपने हेड ऑफ द स्टेट और हेड ऑफ द गवर्नमेंट के तरफ से एक पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव उस ग्रुप को दे देते हैं। शेरपा जो होते हैं एक तरह के व्यक्तिगत प्रतिनिधि होते हैं देशों के।
जिनके जो समिट से पहले खुद मीटिंग करते, आप मान के चलो कि जी ट्वेंटी का भारत की तरफ से कोई इंचार्ज है जो जी ट्वेंटी से संबंधित मामलों को इंडिया में सुपरवाइज करेगा, तो वो यहाँ का शेरपा होगा। यानी पहले पीयूष गोयल और अब अमिताभ कांत के पास जिम्मेदारी आ जाती है कि जी ट्वेंटी से संबंधित जितने भी कार्य हैं जिसमें गवर्नमेंट इन्वॉल्व है उन सबको वो अपनी जिम्मेदारी से करें। तो आप कह सकते हैं देशों के जो व्यक्तिगत प्रतिनिधि होते हैं यानी कि पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उस ग्रुप में, जी सेवन में भी शेरपा होते हैं, जी ट्वेंटी में भी शेरपा होते हैं। तो जितने भी सदस्य देश हैं उनके जो व्यक्तिगत प्रतिनिधि होते हैं उस समूह के लिए, जो उस समूह से संबंधित सारे कार्य, उस पर्टिकुलर देश से संबंधित सारे कार्य करते हैं, उन्हें ही शेरपा कहा जाता है। ठीक है, तो इससे पहले पीयूष गोयल इस प्रभार को संभाल रहे थे और अब अमिताभ कांत इस प्रभार को संभालने वाले हैं। ठीक है, समझ में ये बात? ठीक है, तो ये कुछ बातें आपको याद रखना है। डायनेमिक पार्ट है कि ये बने, पीयूष गोयल की जगह ली, अध्यक्षता, सम्मेलन। स्टैटिक पार्ट जी ट्वेंटी क्या है, कब बना, शेरपा क्या होता है और अध्यक्षता किसके पास है, कैसे चेंज होती है। क्लियर? That is it. इतनी ही बातें थी जो आज के इस current affairs के सेशन में मुझे आपके साथ डील करनी थी। लास्ट वीक पॉलिटी के सेक्शन में इतनी कुछ प्रमुख घटनाएं रही जिसको हमने आज के क्लास में डिस्कस किया। अगले वीक फिर इस पूरे वीक में जो कुछ भी इंपॉर्टेंट घटेगा उसको लेकर के मैं फिर आऊँगी थर्सडे या फ्राइडे, और उस पर हम एक डायनेमिक और स्टैटिक ओवरव्यू लेंगे। आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much.